नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी साथियों का Xmart Study पर। साथियों, आज है 5 मार्च 2024 और आज एसएससी जीडी कांस्टेबल का पेपर था जिसका चौथे शिफ्ट का पेपर छूट चुका है। आज की इस वीडियो में आज चौथे शिफ्ट में यानी 4th Shift में पूछे गए क्वेश्चन आंसर को देखेंगे। तो जो साथी लोग आज पेपर देकर आए हैं वो तो मिला लीजिएगा कि आपने जो आंसर किया है वो सही है या गलत है, और जिनका पेपर अभी होने वाला है, बाकी है आने वाले शिफ्टों में, उनके लिए रामबाण क्लास है। क्योंकि साथियों बहुत सारे क्वेश्चंस डेली हर शिफ्ट में रिपीट हो रहे हैं, तो आपको एनालिसिस के क्लास देखने चाहिए जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा फायदा होगा। चलिए तो देखते हैं आज के चौथे शिफ्ट में पूछे गए क्वेश्चन आंसर। आप सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, क्लास अपने सभी दोस्तों तक जरूर शेयर करिए। अगर आप में से कोई भी साथी नए हैं, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। तो देखते हैं क्वेश्चंस। जैसे कि एक क्वेश्चन आपसे चौथे शिफ्ट में ये पूछा गया था कि भक्ति शर्मा का संबंध किस खेल से है। तो ध्यान से देखिएगा, भक्ति शर्मा का संबंध जो है वो निशानेबाजी से है। तो साथियों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर तो आपका हो जाता निशानेबाजी से। आगे एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा था कि भारत का जो केंद्रीय बैंक है RBI, reserve bank of India, इसकी स्थापना कब हुई थी। तो देखिए भारत का जो केंद्रीय बैंक है आरबीआई, इसकी स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 को और इसका राष्ट्रीयकरण जुलाई 1949 में हुआ था। अगर आपसे पूछिए आने वाले शिफ्टों में कि आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था, किस वर्ष, तो 1949 में, यह भी आपको याद रखना है। और इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। आगे देखिए आपसे एक क्वेश्चन ये पूछा गया था कि 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य का जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है, तो करेक्ट आंसर हो जाता बिहार का। अगर आपसे पूछे कि किस राज्य का जनसंख्या घनत्व सबसे कम है, तो अरुणाचल प्रदेश का। अगर आपसे पूछे किस केंद्र शासित प्रदेश का जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है, तो याद रखिएगा दिल्ली का। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। आगे एक क्वेश्चन ये था कि ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी, आज ही बताए थे, आज ही सवेरे बताए थे ना, जिस, जिस वक्त आज पूछा था सवेरे पहले शिफ्ट में कि आर्य समाज की स्थापना किसने की थी, तो साथियों आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने की थी और ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय जी ने की थी। आज ही, आज ही बताए थे पहले शिफ्ट वाले एनालिसिस वाले क्लास में। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाता है राजा राम मोहन राय 1828। मैंने जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस के सेट आपको प्रोवाइड कराए हैं, जिनका पेपर अभी बाकी है, उन क्लास को देखकर जाना, बहुत सारे क्वेश्चंस आपको आपके पेपर में मिलेंगे। आगे देखिए, आगे एक क्वेश्चन ये था कि 2022 ICC T20 world cup किसने जीता था। तो भाई 2022 का ICC T20 world cup का खिताब किस देश ने जीता था, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता इंग्लैंड ने जीता था। किसको हराकर, तो पाकिस्तान को हराकर इंग्लैंड ने जो है टी20 वर्ल्ड कप 2022 का खिताब जीता था। याद रखना भारत ने अभी तक केवल एक बार टी20 वर्ल्ड कप जीता है और वो पहला ही संस्करण था जो 2007 में हुआ था। ठीक है, याद रखना। आगे देखिएगा, एक क्वेश्चन ये था कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का लिंगानुपात क्या था। तो लिंगानुपात निकालना पहले आपसे पूछा था आज सेकंड शिफ्ट में कि लिंग लिंग अनुपात कैसे निकालते हैं, तो मैंने आपको बताया था कि प्रति हजार पुरुषों पर जो महिलाओं की संख्या होती है वो लिंग अनुपात कहलाता है। तो इस बार 2011 की जो जनगणना थी उसमें भारत का लिंग अनुपात कितना था, तो 943, यानी प्रति 1000 पुरुषों पर महिलाओं की संख्या 943 थी, याद रखना। तो 943 इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाता। आगे देखिए क्वेश्चन ये था कि कुचिपुड़ी किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है, तो आसानी से आप लोगों ने आंसर किया होगा इस क्वेश्चन का। कुचिपुड़ी की बात करें तो साथियों आंध्र प्रदेश राज्य का ये शास्त्रीय नृत्य है, तो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर आपका हो जाता आंध्र प्रदेश। एक क्वेश्चन था, उस्ताद हस्सू खां का संबंध किस गायकी से है? तो देखिए उस्ताद हस्सू खां की बात करें तो इनका संबंध जो है किस गायकी से है, तो साथियों यहाँ आपका करेक्ट आंसर हो जाता ख्याल गायकी से। ख्याल गायकी आपको ऑप्शन दिया हुआ था जो कि 100% आपका करेक्ट आंसर हो जाता। तो I hope आप सभी ने इस क्वेश्चन का आंसर सही किया होगा कि उस्ताद हस्सू खां का संबंध किस गायकी से है या किससे है, तो भाई ख्याल गायकी से। देखिए आगे एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा था कि बांग्लादेश के साथ भारत की सीमा इनमें से कौन सा राज्य है जो कि साझा नहीं करता है, यानी भारत के किस राज्य की सीमा बांग्लादेश के साथ नहीं लगती है, यह आपको बताना था। तो इस क्वेश्चन का मुझे ऑप्शन तो नहीं मिल पाया था, इसीलिए साथियों देखिए बांग्लादेश की सीमा भारत के जो जो राज्यों से लगती है मैंने वो यहाँ लिख दिया है। आपको बता दें कि भारत भारतीय भारत के कुल पांच राज्यों की सीमा है जो कि बांग्लादेश के साथ लगती है। एक असम, देखिए पांचों में से एक आपका असम है, एक पश्चिम बंगाल है, मिजोरम है, मेघालय है और त्रिपुरा। तो इन पांचों में से तीन ऑप्शन तो आपको यही तीन दिए हुए थे और एक कोई दूसरा दिया हुआ था, वही आपको आंसर करना था। देखिए आगे एक क्वेश्चन था, अबुआ आवास योजना किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? तो अबुआ आवास योजना की बात करें तो इसको किस राज्य ने शुरू किया है ये पूछा गया था, तो याद रखिएगा करेक्ट आंसर हो जाता है झारखंड ने। अबुआ आवास योजना की शुरुआत किसने की है? तो साथियों झारखंड ने। इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर आपका झारखंड हो जाता। देखिए एक क्वेश्चन ये था कि भारत की नौवीं पंचवर्षीय योजना, नौवीं, ठीक है, भारत की नौवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? तो ये भी क्वेश्चन सिंपल था, आप लोगों ने आसानी से किया होगा। 2.0 में Xmart Study 2.0 में मैंने ये सारा टॉपिक आपको करा दिया है। तो देखिए भारत की जो नौवीं पंचवर्षीय योजना थी उसकी अवधि क्या थी? तो साथियों उन्नीस सौ संतानवे में ये शुरू हुई थी जो कि 2002 तक थी, ठीक है। तो 1997 टू 2002 इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर हो जाता, जो कि आप लोगों ने सही किया होगा, इतना मुझे उम्मीद है आप लोगों पे। आगे देखिए साथियों एक क्वेश्चन ये था कि बॉम्बे हाईकोर्ट की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो बॉम्बे हाईकोर्ट की स्थापना डायरेक्ट आपसे पूछा था। वैसे तो याद रखना कि बॉम्बे, मद्रास और कोलकाता उच्च न्यायालयों की स्थापना 1861 में हुई थी संयुक्त रूप से, लेकिन बॉम्बे हाईकोर्ट की स्थापना जो है ना पूरे एक्चुअल अगर देखें तो 14 अगस्त अठारह सौ बासठ को हुई थी। तो अगर अठारह सौ बासठ आपके ऑप्शन में ना था और 1861 था तो वही आपका करेक्ट आंसर हो जाता, ठीक है। अब ऑप्शन में क्या दिया हुआ था आप हमें कमेंट बॉक्स में बताना कि अठारह सौ बासठ ऑप्शन में था या नहीं। अगर अठारह सौ बासठ आपके ऑप्शन में था तो यही आपका राइट आंसर हो जाता।
चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन ये था कि वर्तमान में भारत के केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन है? तो ये तो ये भी क्वेश्चन सिंपल है, आप लोगों ने आसानी से किया होगा। तो देखिए वर्तमान में भारत के केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन है, करंट अफेयर्स का क्वेश्चन था और इसका राइट आंसर हो जाता प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। प्रवीण कुमार श्रीवास्तव जो कि वर्तमान में भारत के केंद्रीय सतर्कता आयुक्त है, तो प्रवीण कुमार श्रीवास्तव इस क्वेश्चन के लिए आपका राइट आंसर होता। आगे एक क्वेश्चन ये था कि वर्तमान में महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री कौन है? तो देखिए एकनाथ शिंदे जो कि महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं और भाई 2022 में इनको उप मुख्यमंत्री बनाया गया था कौन? तो देवेंद्र फडणवीस को। तो देवेंद्र फडणवीस इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाता, जो कि महाराष्ट्र राज्य के वर्तमान में कौन है? तो भाई उप मुख्यमंत्री हैं। उप मुख्यमंत्री आपसे पूछा था, देवेंद्र फडणवीस करेक्ट आंसर हो जाता। देखिए क्वेश्चन था मेहरगढ़ का सभ्यता लगभग कितना वर्ष पुराना है? तो देखिए मेहरगढ़ सभ्यता की बात करें तो ये कब स्थापित हुआ था? तो लगभग 7000 वर्ष ईसा पूर्व, ठीक है। तो लगभग 7000 ईसा पूर्व जो में जो है ये स्थापित हुआ था। तो 7000 अगर आपके ऑप्शन में दिया हुआ था तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाता साथियों। देखिए आपका पेपर अब कब बचा हुआ है, अब देखिए किस शिफ्ट में है ये आप हमें बता देना, क्योंकि अब केवल पेपर जो है आपका कल है छः तारीख को और सात तारीख को, उसके बाद एसएससी जीडी का पेपर नहीं है। पहले क्या था कि पहले जो है आपका पेपर सात को भी था, इसके अलावा ग्यारह और बारह को भी था, लेकिन ग्यारह बारह को समाप्त करके उन उनका वो पेपर जो है आपका छः सात को ही कर दिया है, यानी छः तारीख और सात तारीख को ही आपका पेपर है, उसके बाद और पेपर नहीं है, दो ही दिन अब बचा हुआ है, ठीक है। देखिए उगादी उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो साथियों आपसे इससे पहले शिफ्ट में बीसू त्योहार पूछा था जो कि केरल में नववर्ष के रूप में मनाते हैं। उसी प्रकार ये जो उगादी उत्सव है, मैंने आपको जो प्रैक्टिस सेट कराया था अभी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन का, उसमें ये बताए थे, वही आ गया है डायरेक्ट। देखो कर्नाटक करेक्ट आंसर हो जाता। तो उगादी पर्व जो है ये कर्नाटक राज्य में नौ वर्ष के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, तो यहाँ आपका करेक्ट आंसर हो जाता साथियों कर्नाटक। आप सभी ने बिल्कुल करेक्ट किया होगा, ठीक है। हिंदी की बात करें तो जो जो टॉपिक पूछा जा रहा है सेम वही टॉपिक आ रहा है। विलोम शब्द के हर शिफ्ट में दो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, पर्यायवाची शब्द आपसे दो पूछे जा रहे हैं, इसके अलावा मुहावरे एक से दो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, तत्सम और तद्भव से एक क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, वाक्य शुद्धि से दो से तीन क्वेश्चन आपको पूछे जा रहे हैं, दो से तीन क्वेश्चन। इसके अलावा भाववाचक संज्ञा से भी एक आध क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है, और बाकी गद्यांश जो है आपसे वो तो पूछा ही जा रहा है हर शिफ्ट में पांच नंबर का। तो ओवरऑल अगर देखें ना साथियों तो पेपर का लेवल जो पहले था वही है, आपको घबराने की बात नहीं है। आप जैसे पढ़ रहे हो, जो जो टॉपिक पूछा जा रहा है शुरू से बिल्कुल वही टॉपिक्स पूछे जा रहे हैं, आसानी से आप लोग क्वालिफाई कर सकते हो इस बार, क्योंकि पेपर का लेवल जो है बिल्कुल ईजी है।
लेकिन कट ऑफ ज़्यादा जाएगा, इसीलिए आप लोग रिस्क लेना, क्योंकि साथियों इस बार नेगेटिव मार्किंग भी आपका 0.25 है, यानी अगर आठ आठ क्वेश्चन आपका गलत होता है तो आपका एक नंबर कटेगा। तो इसके लिए अगर आपको कोई भी क्वेश्चन पे डाउट हो कि यार ये आंसर होगा या नहीं होगा, तो आप थोड़ा रिस्क लेना और उस क्वेश्चन को टिक करके आना। तो साथियों आज के 4th Shift में इतने ही क्वेश्चंस मिल पाए थे। अब मिलेंगे कल पहले शिफ्ट के एनालिसिस के साथ। चैनल के अंदर जो मैंने एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस के सेट करवाए हैं उनको देखकर जाना। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को एक लाइक कर देना, कमेंट बॉक्स में जरूर बताना आपको क्वेश्चंस कैसे लगे हैं। कोई भी क्वेश्चन याद है अगर आज के चौथे शिफ्ट में अगर आप में से कोई भी पेपर देकर आए हैं तो कमेंट कर देना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बिल्कुल स्वस्थ रहें। जय हिंद, वंदे मातरम।